क्या anjum fakih और sheezan khan के बीच है इतनी गहरी दोस्ती? केप टाउन में दिखा दोनों के बीच की Bonding. anjum fakih ने शेयर की प्यारी तस्वीरें और sheezan khan के लिए लिखा दिल छू देने वाला नोट। हेलो, आप देख रहे हैं First India Telly, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त रजनी। इन दिनों khatron Ke Khiladi 13 को लेकर बहुत ज़्यादा बज़ बना हुआ है, तो वहीं anjum fakih ने केप टाउन से कुछ प्यारी तस्वीरें शेयर की हैं और sheezan khan के लिए एक प्यारा नोट भी लिखा है। ये नोट दिल छू देने वाला है। वेल, क्या है पूरी खबर, चलिए आपको दिखाते हैं इस खास रिपोर्ट में, लेकिन इसके लिए आपको वीडियो के एंड तक बने रहना होगा। वेल, आपको बता दें, काफ़ी कंट्रोवर्सी के बीच sheezan khan आखिरकार साउथ अफ्रीका पहुंच चुके हैं और खतरों से खेलने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। इसी बीच anjum fakih ने कुछ प्यारी सी तस्वीरें केप टाउन से पोस्ट की हैं। जैसा कि आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि anjum fakih और sheezan khan काफी चिल करते नजर आ रहे हैं। दोनों की एक साथ Bonding काफी अच्छी नजर आ रही है। तस्वीरें शेयर करते हुए kundali bhagya की सृष्टि यानी कि anjum fakih ने एक्टर के लिए एक प्यारा नोट भी लिखा है जो काफी दिल छू देने वाला है। आपको बता दें, anjum fakih का khatron Ke Khiladi 13 के कंटेस्टेंट्स के साथ अच्छा तालमेल बैठ रहा है। शिव ठाकरे तो उनके क्लोज फ्रेंड बन ही गए हैं, अब sheezan khan के साथ भी चिल करती हुई नजर आ रही हैं। आपको बता दें, sheezan khan के साथ anjum fakih ने एक से बढ़कर एक पोस्ट दिए हैं। anjum fakih ने तस्वीरें शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा है, वो मेरे कबीले का हिस्सा है, हाँ एक अलग माँ से जन्मा है, मुझे यकीन है कि डेस्टिनी का कुछ प्लान होगा। अंजुम ने आगे लिखा है, दूसरे के जजमेंट की परवाह मत करो, यह दोस्ती दिव्य है, एक दशक हो गया है, मैं कह सकती हूँ कि मेरे लिए वो भाई से बढ़कर है। वेल, आपको बता दें, आए दिन खतरों के खिलाड़ी कंटेस्टेंट केप टाउन से तस्वीरें और वीडियो शेयर करते रहते हैं, जिसे देखकर फैंस भी काफ़ी एक्साइटेड होते हैं कि कब ये खतरों से खेलते हुए नजर आएंगे। लेकिन जल्द ही आपके जो फेवरेट सेलेब्स हैं वो खतरों से दो चार हाथ करते नजर आएंगे। इसी बीच अंजुम का ये पोस्ट लोगों को काफ़ी पसंद आ रहा है और उनके पोस्ट पर लोग जमकर कमेंट भी कर रहे हैं। वेल, आपको कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।